हाय गाइस, इस वीडियो में हमें बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग सवाल करेंगे जिसका नाम है Burst Balloon. देखते हैं सवाल क्या है। ठीक है, आपको एक एरे दिया गया है A B C D E F। ठीक है, ये बैलून्स हैं, let us से ये बैलून्स हैं। जैसे आप बी बैलून को फोड़ते हो ना, आपको ये सारे बैलून फोड़ने हैं, और जब आप कोई बैलून फोड़ते हो तो आपको पैसे मिलते हैं, और आप इन बैलून्स को किसी भी ऑर्डर में फोड़ सकते हो। ठीक है, तो आपको बताना है कैसे इन बैलून्स को फोड़ें कि आपके पैसे मैक्सिमम हो। जैसे आप सी बैलून को फोड़ते हैं तो आपको बी सी डी पैसे मिलते हैं। ठीक है, तो जैसे एक एग्जांपल करके दिखाता हूँ आपको, दो एग्जांपल करके दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पर इसमें सबसे पहले एक इसको बीच में रखते हैं और नीचे मैं आपको एक ऑर्डर दिखाऊंगा फोड़ने का, ऊपर एक दूसरा ऑर्डर दिखाऊंगा। मैंने सबसे पहले let us से बी को फोड़ दिया, बी को फोड़ा तो ए बी सी पैसे मिलेंगे और एरे रह गया A C D E F. Let us say मैंने अब ई को फोड़ दिया, ठीक है, ई को फोड़ूंगा तो पैसे मिलेंगे डी ई एफ। जब कोई फूटता है ना तो उसके लेफ्ट वाला वो और उसके राइट वाले का मल्टीप्लिकेशन पैसे मिलते हैं। कॉर्नर वाला कोई फूटता है, जैसे ए फूटा तो ए बी पैसे मिलेंगे क्योंकि उसके लेफ्ट पे कोई है नहीं, और एफ फूटा तो ई एफ पैसे मिलेंगे क्योंकि उसके राइट पे कोई नहीं है। मगर ई फोड़ा तो मुझे डी ई एफ पैसे मिलेंगे और एरे रह जाएगा ए सी डी एफ। अब मान लो मैंने ए फोड़ दिया, ए फोड़ दिया तो मुझे ए सी पैसे मिलेंगे और एरे रह जाएगा सी डी एफ। अब मान लो मैंने एफ फोड़ दिया, मुझे डी एफ पैसे मिलेंगे और एरे रह जाएगा एफ फोड़ दिया तो सी डी। अब मान लो सी फोड़ दिया तो सी डी पैसे मिलेंगे, उधर तो कोई था नहीं तो one into C into D रह जाएगा डी। अब डी लास्ट में फोड़ा तो मुझे D one into D into one D ही पैसे मिलेंगे और एरे हो जाएगा खाली। तो अपने जो टोटल पैसे हैं वो हैं A B C plus D E F plus A C plus D F plus C D plus D. ये ऑर्डर था फोड़ने का B E A F C D, मैं और किसी ऑर्डर से भी फोड़ सकता हूँ। Let us से let us से मैं सबसे पहले यहाँ बी फोड़ा था, मैं सबसे पहले डी फोड़ दूँ, डी फोड़ूंगा तो सी डी ई पैसे मिलेंगे और एरे क्या रह जाएगा, ए डी तो फूट चुका है, A B C E F. अब let us से मैं ए फोड़ दूँ तो पैसे मिलेंगे ए बी, कॉर्नर वाला फोड़ने पे ए बी मिलता है, या इधर फोड़ोगे तो ई एफ मिलता है, तो ए बी पैसे मिले बी सी ई एफ। मान लो अब मैंने बी फोड़ दिया तो बी सी पैसे मिले सी ई एफ। मान लो मैंने अब ई फोड़ दिया तो सी ई एफ पैसे मिलेंगे, रह गया सी एफ। अब मान लो मैंने सी फोड़ दिया तो पैसे मिलेंगे कितने, सी एफ, और ये रह जाएगा एफ। अब मेरे पास एक ही ऑप्शन है, एफ को फोड़ के एफ पैसे ले लो और हो जाएगा ब्लैंक। तो इस बार पैसे हुए C D E plus A B plus B C plus C E F plus C F plus F. ठीक है, ऑर्डर था D A B E F D D A B E C F. तो फोड़ने के कितने ऑर्डर हैं, ये अगर छः साइज का तो सिक्स फैक्टोरियल वेज आपके पास फोड़ने की। आपको बताना है उन सिक्स फैक्टोरियल वेज में से कौन सी सबसे ज़्यादा पैसे देगी, तो आपको सबसे ज़्यादा पैसे निकालने हैं। ठीक है, जैसे एक छोटा एग्जाम्पल कर लेते हैं।
Let us से आपके पास टू थ्री फाइव होता, मैं टोटल तीन है, फोड़ने के छः वेज हो सकते हैं, थ्री फैक्टोरियल वेज। तो एक वे है फोड़ने का टू थर्टी फाइव ही, एक फोड़ने का वे है टू फिफ्टी थ्री, एक है सबसे पहले थ्री फोड़ा, फिर टू फोड़ा, फिर फाइव फोड़ा, एक वे है थ्री फोड़ा, फाइव फोड़ा, टू फोड़ा, एक है फाइव थ्री टू, एक है फाइव टू थ्री ऑर्डर में फोड़ा। तो हर के हम पैसे कैलकुलेट कर लेते हैं, इस एग्जाम्पल में पैसे कैलकुलेट कर लेते हैं और देखते हैं कि किस में सबसे ज़्यादा पैसे मिलेंगे। टू थ्री फाइव था, सबसे पहले आपने टू फोड़ा, टू फोड़ा तो टू थ्री फाइव में से two into three six rupees मिलेंगे, थ्री फाइव रह गया। अब अगला आपका ऑर्डर कहता है थ्री फोड़ना है, थ्री फाइव से फिफ्टीन मिलेंगे, फाइव रह गया। अब फाइव फोड़ोगे तो अगला फाइव फोड़ना है, फाइव फोड़ोगे तो फाइव ही मिलेंगे, ब्लैंक हो गया। आपके पैसे हैं छः प्लस पंद्रह प्लस पाँच, तो ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। अब टू फाइव थ्री ऑर्डर में फोड़ते हैं, ये ऑर्डर है फोड़ने का, असल में आपका एरे तो टू थ्री फाइव ही है, टू थ्री फाइव ही है। सबसे पहले टू को फोड़ा, टू को फोड़ा तो कितने मिले आपको, two into three that is six, six मिले। रह गया टू को फोड़ने के बाद थ्री फाइव। अब आपको फाइव फोड़ना है, फाइव फोड़ा तो थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन मिले, थ्री रह गया। अब आपको थ्री फोड़ना है, थ्री फोड़ा तो थ्री मिले, ब्लैंक, तो पंद्रह छः इक्कीस और तीन चौबीस रुपये मिले। थ्री टू फाइव में, थ्री टू फाइव ऑर्डर है, टू थ्री फाइव आपका आ रहे हैं। सबसे पहले आपने थ्री फोड़ा तो two into three into five thirty मिले आपको सीधे, ठीक है। रह गया क्या थ्री फूटने के बाद टू फाइव। अब आपको टू फोड़ा, टू फोड़ा तो टू इंटू फाइव टेन मिले, रह गया फाइव। अब फाइव फोड़ा तो फाइव पैसे मिले, हो गया ब्लैंक, थर्टी प्लस टेन फोर्टी और फोर्टी फाइव रुपीज़ हो गए। थ्री फाइव टू ऑर्डर में फोड़ेंगे तो लाओ देखते हैं। सबसे पहले थ्री फोड़ा तो two into three into five thirty rupees, रह गया टू फाइव। अब फाइव फोड़ा टू इंटू फाइव टेन, रह गया टू, टू फोड़ा तो मेरे टू ब्लैंक हो गया, तो ten plus two twelve, forty two rupees. Five सबसे पहले फोड़ा, टू थर्टी फाइव में से फाइव सबसे पहले फोड़ा, फाइव फोड़ा तो मिले फिफ्टीन, रह गया टू थ्री। फिर थ्री फोड़ा, थ्री फोड़ा तो मिले सिक्स, रह गया टू, टू फोड़ा तो मिले टू, हो गया ब्लैंक, पंद्रह छः इक्कीस और दो तेईस। फाइव टू थ्री अगर आपका ऑर्डर होगा फोड़ने का, सबसे पहले सॉरी सबसे पहले फाइव फोड़ा, फाइव फोड़ा तो three into five fifteen rupees मिलेंगे, टू थ्री रह गया, टू फोड़ा तो टू इंटू थ्री सिक्स मिला, रह गया थ्री, थ्री फोड़ा तो थ्री रुपीज़ मिले और ब्लैंक हो गया, पंद्रह छः इक्कीस और तीन चौबीस। तो सबसे ज़्यादा रुपये जो आपके पास पैंतालीस थे वो थ्री टू फाइव ऑर्डर फोड़ने में थे, ठीक है। तो आपको ये निकालना है। तो लाइए, अगर मैंने आपको अरे दिया होता two three one five six four, two three one five six four, तो अब इसके अंदर आपको बताना है मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। तो इसका डीपी बनाएंगे और देखते हैं क्या होगा। मैं आपको बेसिक थॉट देता हूँ, two three one five six four के अंदर आप मैक्सिमम पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो देखो इसके अंदर क्या, क्या करना होगा।
कॉर्नर फोड़ते हो तो आपको टू इंटू थ्री या फोर फोड़ते हो तो सिक्स इंटू फोर मिलता है, पर अगर जैसे तुम बीच का कुछ फोड़ते हो फाइव तो one into five into six मिलता है, ठीक है। तो इसके अंदर जो आप चॉइस है ना आपके पास, चॉइस ये है, आखिरी, ध्यान से सुनना, आपने चूज किया कि आखिरी बैलून टू फूटेगा या आखिरी बैलून थ्री फूटेगा या आखिरी बैलून वन फूटेगा या आखिरी बैलून फाइव फूटेगा या आखिरी बैलून सिक्स फूटेगा या आखिरी बैलून फोर फूटेगा, ठीक है। आखिरी बैलून टू फूटा मतलब three one five six four already फूट चुका है और उसके उधर कोई है ही नहीं, तो आपको मिलेगा इधर कोई था ही नहीं उसकी कीमत जीरो, इधर three one five six four की कीमत जो आप मान लो कि फेथ से आपको मिल जाएगी, थ्री वन फाइव सिक्स फोर को फोड़ने की कीमत आपको मिल जाएगी, ठीक है। प्लस आपने तो टू फोड़ा है ना, three one five six four already फूटा हुआ था, टू, ये जो चॉइस है ना, ये आप टू को चूज कर रहे हो कि two is the last balloon to burst. ये जब मैं पूरी डीपी बनाऊंगा तब ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। लास्ट बैलून टू बर्स्ट का मतलब है कि three one five six four already फूटा हुआ है तो उसकी कीमत आपको ऑलरेडी मिल जाएगी, ठीक है, फेथ से मिल जाएगी। इधर इसके इधर कोई है ही नहीं, जीरो, ये फूटा हुआ है, इधर कोई है ही नहीं, तो टू हमें कीमत देगा one into two into one plus two, ठीक है। वर्सेस, वर्सेस अगर मैं थ्री वन फाइव सिक्स फोर आखिरी बैलून मानता कि थ्री फूट रहा है, आखिरी बैलून थ्री मानने का मतलब पता है क्या है? आखिरी बैलून थ्री मानने का मतलब है कि ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो टू की कीमत तुम्हें मिल जाएगी फेथ से कि टू को फोड़ने की बेस्ट कीमत, वन फाइव सिक्स फोर को फोड़ने की बेस्ट कीमत मिल जाएगी। अब ये दोनों फूटे हुए हैं ना, तो थ्री आपको कीमत देने वाला है one into three into one plus three. Versus अगर तुम कह रहे हो कि आखिरी बैलून वन फूटा, ये आखिरी बैलून वाली बात ही थोड़ी समझने में दिक्कत होती है। हम ये चूज करें कि आखिरी बैलून वन फूटेगा, मतलब ये ऑलरेडी फूटा हुआ है और ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो वन देगा आपको one into one into one, twenty three की ऑलरेडी फूटे हुए की कीमत हमें फेथ से मिल जाएगी या डीपी से मिल जाएगी। फाइव सिक्सटी फोर की फूटे हुए में कितनी कीमत आई होगी वो ऑलरेडी हमारे पास पड़ी होगी, मिल जाएगी हमें। वर्सेस अगर मैं फाइव को आखिरी बैलून मानूं फूटने वाला, अगर मैं फाइव को आखिरी बैलून मानूं फूटने वाला, तो सिक्स फोर ऑलरेडी फूटा हुआ है, टू थ्री वन ऑलरेडी फूटा हुआ है, टू थ्री वन की कीमत हमें कहीं से मिल जाएगी फेथ से या डीपी से, सिक्स फोर की कीमत कहीं से मिल जाएगी, और फाइव को फोड़ने की कीमत one into five into one, क्योंकि ये फूटे हुए हैं तो इधर कुछ है नहीं, ये फूटा हुआ है तो इधर कुछ है नहीं, तो फाइव इसकी कीमत होगी। वर्सेस अगर आखिरी फूटने वाला बैलून सिक्स होता, ये आखिरी वर्ड बहुत जरूरी है कि अगर आखिरी बैलून फूटने वाला सिक्स होता, मतलब ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो इसकी कीमत हमें फेथ या डीपी से मिल जाएगी कि टू थ्री वन फाइव की फूटने की कीमत वो ऑलरेडी फूटा हुआ उसकी कीमत मिल जाएगी, फोर ऑलरेडी फूटा हुआ उसकी कीमत मिल जाएगी। अब सिक्स फूट रहा है, इधर कुछ है नहीं, इधर कुछ है नहीं, तो सिक्स रुपीज देगा। वर्सेस अगर फोर आखिरी फूटने वाला होता।
फोर अगर आखिरी फूटने वाला होता तो ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, इसकी कीमत आपको मिल जाएगी two three one five six. Right पे कोई है ही नहीं तो प्लस जीरो, और इसको फोड़ने की अब कीमत one into four into one, four. तो इन सब का वर्सेस होगा, जो इनमें मैक्स होगा वो हमारा आंसर बन जाएगा। ठीक है, ये इसका बेसिक रिकर्सिव पैटर्न है। लाओ अब इसको डीपी में सॉल्व करने की कोशिश करें। गैप स्ट्रेटजी इस्तेमाल होगी, गैप टू स्ट्रेटजी इस्तेमाल होगी। ठीक है, मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन में आपको गैप टू स्ट्रेटजी समझाई गई थी, प्री रिक्विजिट इसका मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन है। मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन या मिनिमम पैलिंड्रोमिक कट इसका प्री रिक्विजिट है। मिनिमम पैलिंड्रोमिक कट को भी ना समझे, मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन आपको आना चाहिए। ठीक है, तो ये वाला डीपी मैंने बनाया। डब्बे का मीनिंग अभी असाइन करता हूँ। बहुत ध्यान से आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप डब्बे का मतलब समझें। आपको डब्बे का मतलब समझ में आएगा तो ही बात बनेगी। ठीक है, इस तरफ मैंने स्टार्ट प्लॉट किए हैं, इस तरफ मैंने एंड प्लॉट किए हैं। ठीक है, आप गैप स्ट्रेटजी जानते हैं तो आपको पता होगा इन डब्बों का कोई मीनिंग नहीं। देखो बेटा, अगर कोई मेरी ये वीडियो देखने आया है और सीधा इस सवाल पे जंप कर गया है तो मेरी आपसे पता क्या रिक्वेस्ट है, मेरी वीडियो उस तरह की नहीं है कि आप बीच में एक सवाल देखने आए और आपको समझ में आ जाए, आपको ऑर्डर में देखना पड़ेगा। तो अगर मेरा सवाल देखने से पहले आप कैटलान नंबर देख चुके हैं, मैट्रिक्स चेन मल्टीप्लिकेशन देख चुके हैं, तो ये सवाल देखकर कोई फायदा है। अगर आप सीधा बस एक शॉर्ट फिक्स के लिए मेरी वीडियो देखने आए हैं तो I my videos are not of the kind कि एक वीडियो देख के आपको समझ में आ जाए। ठीक है, क्योंकि मैं जैसे बात कर रहा हूँ कि गैप स्ट्रैटेजी, तो you not be knowing gap strategy. ठीक है जी, तो यहां पर अब किसका आंसर होगा? हाँ जी, यहां पर आप जानते ही हैं आंसर होगा टू का, टू से टू, यहाँ आंसर होगा थ्री से थ्री, यहाँ आंसर होगा वन से वन, यहाँ आंसर होगा फाइव का, यहाँ आंसर होगा सिक्स को फोड़ने का, यहाँ आंसर होगा फोर को फोड़ने का, यहाँ आंसर होगा टू और थ्री को फोड़ने का, थ्री और वन को फोड़कर बेस्ट पैसे कितने कमाए, वन और फाइव को फोड़ने का, फाइव और सिक्स को फोड़ने का, सिक्स और फोर को फोड़ने का। तो ये गैप जीरो के ऊपर एक बैलून फोड़ने का बेस्ट प्राइस है, ये गैप वन के ऊपर दो बैलून फोड़ने का बेस्ट प्राइस है, गैप टू के ऊपर तीन बैलून फोड़ने का बेस्ट प्राइस है, two three one, three one five, one से शुरू सिक्स पे खत्म, वन फाइव सिक्स। पढ़ने का तरीका पता क्या होता है, ये क्रॉस तक जाओ, ऊपर से पढ़ दो, फाइव सिक्स फोर को फोड़ने का प्राइस। गैप थ्री के ऊपर चार बैलून को फोड़ने का बेस्ट प्राइस है, टू थ्री वन फाइव, यहां पर थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़ने का बेस्ट प्राइस, यहां पर वन फाइव सिक्स फोर को फोड़ने का बेस्ट प्राइस। गैप चार के ऊपर पांच बैलून फोड़ने का best price, two three one five six को फोड़ने का best price, two three one five six को फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं, थ्री वन फाइव सिक्स को फोर को फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं, और यहां पर finally two three one five six four को फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, अच्छा एक बात मैं बहुत गौर तलब बोलूंगा यहाँ पर, थ्री वन फाइव सिक्स का मतलब क्या है, यहाँ पर क्या मतलब है कि थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़ने फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं। पर उसको ये ना समझना कि सिर्फ three one five six isolation में है, आइसोलेशन में नहीं है।
इस पूरे एरे में से, इस पूरे एरे में से इतने पार्ट को फोड़कर थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़कर, पूरे एरे में से, जरूरी है पूरे एरे में से थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़कर जो मैक्सिमम पैसे मैं कमा सकता हूं, ये फूट जाएगा, इसके बाद टू फोर एरे बच जाएगा, ठीक है। तो थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकता हूं कि इसके बाद टू फोर बच भी जाए और मैक्सिमम पैसे आ जाए थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़कर, वो यहां डलेंगे। बहुत जरूरी बात है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैं ये बात कर रहा हूं कि सिर्फ थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़ने के कितने पैसे होते हैं, ये नहीं बात कर रहा मैं, मैं कह रहा हूं पूरे एरे में से थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़कर मैक्सिमम पैसे कितने मिलेंगे, ये बात आपको बहुत ध्यान से समझनी है। दोनों बातों में फर्क है, थ्री वन फाइव सिक्स तो एरे अलग हो गया, और two three one five six four में से थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़ना इज अ डिफरेंट क्वेश्चन, ठीक है। क्योंकि अगर मैं थ्री वन फाइव सिक्स की बात करूंगा ना, तो जब थ्री फूटेगा तो one into three into one मिलेगा, और two three one five six four के अंदर थ्री वन फाइव सिक्स को फोड़ेंगे, थ्री को फोड़ेंगे तो टू इंटू थ्री इंटू कुछ पैसा मिलेगा, वो अलग चीज है, ठीक है। आपको ये समझना जरूरी है, ये बात बहुत जरूरी है कि थ्री वन फाइव सिक्स को कितने के अंदर कंसिडर कर रहे हैं। अच्छा, इस वाले को भरते हैं, बहुत आसान है। मैं कह रहा हूं टू थ्री, ये वाला डब्बा क्या कह रहा है, two three one five six four में से टू को फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हो। ये पूरा गैप, जीरो वाला गैप, एक बैलून फोड़ने की बात कर रहा है। सिर्फ टू को फोड़कर मैक्सिमम कितने कमा सकते हो, सिर्फ टू को फोड़ने का एक ही तरीका है कि टू को फोड़ दो, टू इंटू थ्री सिक्स। सिर्फ थ्री को फोड़कर आप मैक्सिमम कितने कमा सकते हैं, सिर्फ थ्री को फोड़ना है, बाकी कुछ फोड़ना ही नहीं, सिर्फ एक ही इस गैप के ऊपर बैलून ही एक फोड़ना है। थ्री को फोड़ दो, two into three into one, three को फोड़ने के बाद क्या बचेगा, two one five six four. हाँ जी, थ्री को फोड़कर two into three into one, छह रुपए आएंगे। एक ही तरीका फोड़ने का। सिर्फ वन को फोड़कर, इस पूरे एरे में से सिर्फ वन को फोड़कर आप बेस्ट कितने पैसे कमा सकते हैं, वन को फोड़ना है, इसके बाद बचेगा two three five six four, three into one into five, fifteen. सिर्फ फाइव को फोड़कर आप मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं, सिर्फ फाइव को फोड़ना है, एक ही एक ही फोड़ना है, तो one into five into six, thirty. सिर्फ सिक्स को फोड़कर आप मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं, सिर्फ सिक्स फोड़ना है तो five into six into four, one twenty. सिर्फ फोर को फोड़ना है, बाकी सब बचेगा, बाकी सब छोड़ देना है, सिर्फ फोर को फोड़ना है तो six into four twenty four. ये आ गया यहां की वैल्यूज। अब यहां पर हम क्या डालेंगे, यहां पर पहले वाले में तो एक ही तरीका था, अब मैं ध्यान से देखना, two three one five six four में से ट्वेंटी थ्री को फोड़कर मैक्सिमम कितना कमा सकते हो, और ट्वेंटी थ्री को फोड़ने के दो तरीके हैं, पहले टू को फोड़ लो या पहले थ्री को फोड़ लो, ठीक है। तो वो दोनों देखते हैं। तो अगर मैं पहले टू को फोड़ूंगा, ट्वेंटी थ्री फूटना चाहिए एंड पे, टू को फोड़ूंगा तो मिलेंगे six rupees, two into three. मैं अच्छे से दिखा देता हूँ कि मैं पहले टू को फोड़ा तो मिले सिक्स, बच गया three one five six four, two और थ्री फूट जाना चाहिए, फिर थ्री को फोड़ा तो मिले three into one, one five six four, तो टोटल मिला नाइन। एक तरीका तो ये है, ठीक है। एक तरीका है कि पहले टू फोड़ लो फिर थ्री फोड़ लो। दूसरा तरीका क्या है, पहले थ्री फोड़ लो, थ्री फोड़ोगे तो two into three into one six, बच गया क्या, थ्री तो फोड़ चुके, टू वन फाइव सिक्स फोर। इस एरे का स्टार्टिंग पॉइंट से मत समझना कि सिक्स फोड़ रहा हूँ, ऐसा नहीं है। थ्री फोड़ा तो two into three into one six मिले, टू वन फाइव सिक्स फोर बच गया। अब टू फोड़ दो, टू इंटू वन टू, तो बच गया one five six four. End point पे दोनों में वन फाइव सिक्स फोर, इधर पैसे लगे आठ, इधर लगे नौ, हमें तो ज़्यादा चाहिए, तो पहले टू और फिर थ्री फोड़े, ना कि थ्री और टू फोड़े, तो यहाँ आ गया नाइन। आई होप तुम्हें ये समझ में आया हो, ठीक है। तो दो दो वाला समझ लो, तीन वाले से जेनरिक कोड बनवाना स्टार्ट कर दूंगा, मतलब तीन वाले में नहीं, मैं फिर सीधा पता क्या करूंगा, तीन वाला छोड़ के चार वाला सॉल्व करवाऊंगा, चार वाला सॉल्व करके जेनरिक कोड निकल आएगा और फिर वो जेनरिक कोड से हम सारा कर देंगे, ठीक है। पहले दो वाला सारा करवा दो, ये चार डब्बे करवा दो। थर्टी वन वाला कि two three one five six four में से थर्टी वन फोड़ कर आप मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हैं। थर्टी वन फोड़ने के दो तरीके हैं। एक तरीका क्या है कि पहले थ्री फोड़ें, फिर थ्री फोड़ देंगे तो टू वन फाइव सिक्स फोर बचेगा, फिर वन फोड़ें तो टू फाइव सिक्स फोर बचेगा। थर्टी वन फोड़ के टू फाइव सिक्स फोर, या पहले वन फोड़े तो two three five six four बचेगा और फिर थ्री फोड़ें तो थ्री फोड़ दोगे तो टू थ्री फाइव सिक्स फोर में से टू फाइव सिक्स फोर बचेगा। तो पहले थ्री फोड़ा तो पहले थ्री फोड़ा तो two into three into one six, और फिर टू वन फाइव सिक्स फोर में से वन फोड़ा तो two into one into five ten, सोलह रुपये। पहले वन फोड़ा तो three into one into five fifteen, और अब थ्री फोड़ा तो two into three into five thirty, इधर फोर्टी फाइव इधर सिक्सटीन, तो बेटर है फोर्टी फाइव। तो two three one five six four में से थर्टी वन को काट कर हम बेस्ट पैंतालीस रुपये कमा सकते हैं और टू फाइव सिक्स फोर अभी भी बच जाएगा, ठीक है। तो हमें अकेले थर्टी वन का देखो ना, यहाँ पर मैं जो मेन बताना चाहता हूँ, ये थर्टी वन ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा हूँ थर्टी वन को फोड़ने का बेस्ट प्राइस क्या है। थर्टी वन की अगर बात होती तो वही ऐसा होता कि पहले थ्री को फोड़ो, थ्री इंटू वन मिलेगा, वन बच गया, फिर वन को फोड़ो, वन इंटू वन मिलेगा, खाली हो गया, थ्री प्लस वन फोर हुआ। या पहले वन को फोड़ो, वन इंटू थ्री थ्री मिलेगा, बच गया थ्री, वन फोड़ दिया तो थ्री बच गया, फिर थ्री को फोड़ो तो थ्री मिलेंगे, तो three plus three six. Thirty one की बात नहीं हो रही, थर्टी वन की बात होती तो आंसर फोर और सिक्स के अंदर से सिक्स आता। बात हो रही है थर्टी वन, यहां पर थर्टी वन स्टोर्ड नहीं है, यहां पर स्टोर्ड है how much money can you make maximum by bursting three and one out of two three one five six four. तो पूरे एरे के अंदर है। यहां पर आई होप कि तुम्हें वो बात समझ में आई होगी। अब फिफ्टीन की बात करते हैं। पूरे एरे में से पंद्रह को फोड़कर आप मैक्सिमम कितना कमा सकते हो? या तो भैया पहले वन फोड़ लो, वन फोड़ोगे पहले तो बच जाएगा two three five six four, आपको वन फाइव फोड़ना है ना, यहाँ पर वन फाइव फोड़ना है, फिर फाइव को फोड़ लो तो बच जाएगा two three six four. One five फोड़ के टू थ्री सिक्स फोर पर पहुंचना है। या पहले फाइव को फोड़ लो तो बचेगा two three one six four, अब वन को फोड़ लो बचेगा टू थ्री सिक्स फोर। तो इसके अंदर से अगर वन को फोड़ोगे तो three into one into five, और इसके अंदर से फाइव फोड़ोगे तो three into five into six, पंद्रह छह नब्बे। इसके अंदर से फाइव फोड़ोगे तो one into five into six thirty, अब वन फोड़ोगे तो three into one into six eighteen. तो इवेंचुअली सेम जगह पर हो, पर यहाँ पर एक सौ पाँच रुपये हैं और यहाँ पर फोर्टी एट, तो एक सौ पाँच इज बेटर।
अब अगला क्या कहता है, 56 को फोड़ने का बेस्ट तरीका क्या है, 56 से मैक्सिमम, मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हो। 56 फोड़ के आपके पास 2314 बचेगा। पहले 5 फोड़ लो, 5 फोड़ के two three one, sorry, two three one six four बचेगा, फिर 6 फोड़ लो 2314 बचेगा, या पहले 6 फोड़ लो 23154 बचेगा, फिर 5 फोड़ लो 2314 बचेगा। दोनों में 2314। अब पैसे किसमें ज्यादा है, 5 को फोड़ा तो 1 इंटू फाइव इंटू सिक्स थर्टी, सिक्स को फोड़ा तो 1 इंटू सिक्स इंटू फोर ट्वेंटी फोर, सिक्स को फोड़ा तो फाइव इंटू सिक्स इंटू फोर एक सौ बीस, फाइव को फोड़ा तो 1 इंटू फाइव इंटू फोर, uh, twenty, this is one forty, this is fifty four, तो आई थिंक 140 इज हायर। अब 64 को फोड़ने की बातें, 64 को फोड़ने के बाद 2315 बचेगा, पहले 6 फोड़ लो 23154 बचेगा, फिर 4 फोड़ लो तो 2315 बचेगा, या पहले 4 फोड़ लो 23156 बचेगा, अब 6 फोड़ लो 2315 बचेगा। देखें 6 को पहले फोड़ा तो 5 इंटू सिक्स इंटू फोर एक सौ बीस, 4 को फोड़ा तो 5 इंटू फोर ट्वेंटी, 4 को पहले फोड़ा तो 6 इंटू फोर ट्वेंटी फोर, अब 6 को फोड़ा तो 5 इंटू सिक्स थर्टी, फिफ्टी फोर वर्सेज वन फोर्टी तो वन फोर्टी विंस। आई होप ये भी समझ में आया। अब ना यहां पर क्या बात हो रही है, अब सोच के देखिए, 231 को फोड़ने के, 231 को फोड़ने के 6 तरीके हैं, जिसके बाद 564 बचेगा 6 के 6 तरीकों के बाद। पहले 2 फोड़ लो, फिर 3, फिर 1, पहले 2 फोड़ लो, फिर 1, फिर 3, फिर पहले 3 फोड़ लो, फिर 2 प्लस 1, फिर 3 1 2 या 1 2 3 1 3 2, 6 तरीके हैं। हर 6 तरीके 231 को फोड़ने के जो 6 तरीके हैं, 231 की सारी परमुटेशंस, उन सबके बाद 564 ही बचना है। और हो सकता है उनमें से हमें ये बताना है कि उन 6 तरीकों में से सबसे ज्यादा पैसे किससे मिलेंगे, वो यहाँ आएगा। यहाँ पर 315 को फोड़ने का बेस्ट तरीका, जिससे 264 बच जाए और 315 को फोड़ने के मैक्सिमम पैसे, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो मैं अब जनरिक कराता हूँ, 3156 को कर-, करवाता हूँ कि 231564 में से 3156 को आपको फोड़ना है। ठीक है, मैं कौन सा डब्बा आपसे जनरिक करवा रहा हूँ कि टू थ्री, ये 231564 के अंदर से 3156 एरिया आपको मैक्सिमम कितने पैसे दे सकता है। ठीक है, 0 1 2 3 4 5। तो अब 3156 के अंदर बताया क्या है, 3156 एरिया फोड़ना है आपको, आपको बताना है इसको फोड़ने के बेस्ट पैसे कितने मिलेंगे 231564 में से। आप चूज करिए कि 3 is the last to be burst, 1 is the last to be burst, 5 is the last to be burst और 6 is the last to be burst. 3 है आखिरी फूटने वाला, 1 है आखिरी फूटने वाला, 5 है आखिरी फूटने वाला। ठीक है, अगर 3 आखिरी फूटने वाला है इस एरिया में से, आखिरी फूटने का मतलब 156 ऑलरेडी फूटा हुआ है और इसके इधर कोई है ही नहीं, लेफ्ट में कोई है ही नहीं, 3 के इधर कुछ है ही नहीं, इस फूटने वाले एरिया में 3 के लेफ्ट में कुछ है ही नहीं, राइट में 156 है। इस एरिया का आखिरी फूटने वाला 3 है, मतलब 156 ऑलरेडी फूटा हुआ है और लेफ्ट पे कुछ है ही नहीं इस एरिया में, तो 0 लेफ्ट पे कुछ था ही नहीं, प्लस 156 की कीमत, प्लस अब 156 फूटा हुआ है ऑलरेडी और राइट लेफ्ट पे कोई है ही नहीं, तो आपने 3 को आखिरी फोड़ा है, तो 2 इंटू थ्री इंटू फोर, टू इंटू थ्री इंटू फोर।
वर्सेस वर्सेस ठीक है, तो मैं इसको दोबारा लिख दूं two three one five six four को, two three one five six four, ये वाला एरिया आपको फोड़ना है, zero one two three four five, इसको मैं नीचे लिख लूँ यार, ये बार बार चाहिए होगा, three one two five three six, ठीक है। वन को आप आखिरी फोड़ रहे हो, थ्री वन फाइव सिक्स फोड़ने के लिए आप वन को आखिरी चूज कर रहे हो कि टू आखिरी फूटेगा, इसका मतलब थ्री ऑलरेडी फूट चुका है, इसका मतलब फाइव सिक्स ऑलरेडी फूट चुका है। थ्री को फोड़ने की कीमत आपको थ्री वाले डब्बे में मिल जाएगी, फाइव सिक्स को फोड़ने की कीमत आपको फाइव सिक्स के डब्बे में मिल जाएगी जो ऑलरेडी आपके पास पड़े होंगे। ये रहा थ्री वाला डब्बा और ये रहा फाइव सिक्स वाला डब्बा, ये कीमतें आपको मिल जाएंगी। वन को आखिरी फोड़ रहे हो तो two into one into four, ठीक है, वर्सेस वर्सेस अगर आप फाइव को आखिरी फोड़ते हैं, ये आपका एरिया है, ये पूरा एरिया फोड़ना है थ्री वन फाइव सिक्स, इसके मैक्सिमम पैसे बताने हैं। अगर फाइव आखिरी फूटता है तो थ्री वन ऑलरेडी फूटा हुआ है और सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ है। थ्री वन के पैसे थ्री वन के डब्बे से मिल जाएंगे, सिक्स के पैसे सिक्स के डब्बे से मिल जाएंगे। थ्री वन के पैसे उठाए, ऑलरेडी कैलकुलेटेड है, सिक्स को फोड़ने के ऑलरेडी पैसे कैलकुलेटेड है, और फाइव को अब लास्ट फोड़ा तो two into five into four. Basic जो चॉइस है ना वो समझनी थी आपको कि five is the last balloon to burst in this area, three one is already burst, उसकी वैल्यू मिल जाएगी, सिक्स इज ऑलरेडी बर्स्ट, उसकी वैल्यू मिल जाएगी। अब फाइव आखिरी फूट रहा है तो two into five into four versus versus अगर सिक्स को तुम आखिरी चूज करो कि सिक्स आखिरी फूटेगा, ठीक है, अगर तुम ये कहते हो कि सिक्स आखिरी फूटेगा किस एरिया में से, जो एरिया आपको बर्स्ट करना है, हम थ्री वन फाइव सिक्स के लिए कैलकुलेट कर रहे हैं सब कुछ, तो अगर इसमें से सिक्स आखिरी फूटेगा मतलब थ्री वन फाइव ऑलरेडी फूटा हुआ है और इसके राइट साइड पे फोड़ने के लिए कुछ है नहीं, तो थ्री वन फाइव की वैल्यू ली प्लस राइट साइड पे कोई है ही नहीं, जीरो, और two into six into four, two into six into four. तो इन सब के अंदर जो आपका विनर होगा वो आप थ्री वन फाइव सिक्स पे डालोगे। अब इसको देख लेते हैं ये कहाँ पर पड़ी है वैल्यू। देखो अगर आपने थ्री को चूज किया तो लेफ्ट साइड पे कुछ नहीं था, तो ये थ्री वन फाइव सिक्स पर, अब यहाँ पर डब्बे पे वैल्यू आपको ये देखनी है, zero plus one five six plus two into three into four है क्या। थ्री वन फाइव सिक्स में से आपने थ्री को चूज किया कि लास्ट फूटेगा, तो लेफ्ट में कुछ था ही नहीं, वन फाइव सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ है तो लेफ्ट पे कुछ था ही नहीं, और ये रहा one five six, this plus this plus two into three into four, ये वाला डब्बा प्लस ये वाला डब्बा, लेफ्ट पे कुछ है ही नहीं, थ्री वन फाइव सिक्स, ये टू थ्री, इसको इस तरह से सोचो ना, two three one five six four, three one five six, three को आखिरी फोड़ रहे हो, वन फाइव सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ है, वन फाइव सिक्स की वैल्यू यहाँ मिल गई, थ्री के लेफ्ट पे कुछ है ही नहीं थ्री वन फाइव सिक्स वाले एरिया में, तो इसकी वैल्यू यहाँ से वन फाइव सिक्स की वैल्यू और two into three into four, two into three into four, ठीक है, तो दिस डब्बा प्लस दैट डब्बा plus two into three into four, ठीक है। अब सोचो कि अगर तुम वन को आखिरी फोड़ रहे हो, वन को आखिरी फोड़ रहे हो तो थ्री ऑलरेडी फूटा हुआ है, थ्री की वैल्यू ये रही, फाइव सिक्स ये इधर से इधर आ गए, अगर वन को आखिरी फोड़ रहे हो तो मैंने यही बोला था ना, थ्री जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, फाइव सिक्स जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये रहा थ्री जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये रहा फाइव सिक्स जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, plus two into one into four. तो ये रहा थ्री जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, फाइव सिक्स जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, आपने तो वन को चूज किया आखिरी फोड़ने की, आखिरी फोड़ने के लिए, थ्री ऑलरेडी फूटा हुआ था उसकी ये रही कीमत, फाइव सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ था उसकी ये रही कीमत, प्लस टू जो इससे पहले था यहाँ पर two into one into four, ठीक है। थ्री वन फाइव सिक्स सारा फूट चुका है ना, फाइव सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ है, थ्री ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो two into one into four. अगली चीज, अगर तुम फाइव को लास्ट फोड़ने के लिए बर्स्ट करो तो ध्यान से देखना, फाइव को लास्ट फोड़ने के लिए डिसाइड करो, two three one five six four, five को आखिरी फोड़ने के लिए तुमने डिसाइड किया है इस एरिया के अंदर से, फोर थ्री वन ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये मिल गई कीमत, सिक्स ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये मिल गई कीमत, plus two into five into four, तो plus two into five into four, तो three one plus six plus two into five into four. और अब आखिरी वाले को समझो, ये वाला two three one five six four के अंदर से सिक्स को आखिरी चूज किया हुआ है, थ्री वन ऑलरेडी फूटा हुआ है, थ्री वन फाइव की कीमत, राइट पे कोई है ही नहीं, कोई है ही नहीं, plus two into six into four, तो plus two into six into four, क्योंकि ये तो ये फूट चुका है, इधर कोई था ही नहीं, तो two into six into four, तो ये आपस में कंपेयर होंगे, दिस डब्बा प्लस दिस डब्बा plus two into three into four, this डब्बा प्लस दिस डब्बा plus two into one into four, this डब्बा प्लस दिस डब्बा plus two into five into four, this डब्बा प्लस दिस डब्बा plus two into six into four. दोबारा से देखिएगा, दोबारा से देखिए, यहां पर थ्री वन फाइव सिक्स पे ध्यान से देखिए, थ्री पहला फूट रहा है, two three one five six four में से थ्री वन फाइव सिक्स का एरिया फूटना फोड़ना है, ध्यान दीजिए। दोबारा से मैं वो चार डब्बे आपको समझाता हूं जो इस डायग्राम में भी समझाए थे, यहां भी समझाए थे, वो यहां भी समझने जरूरी हैं। Two three one five six four के अंदर से थ्री वन फाइव सिक्स फोड़ने के मैक्सिमम पैसे बताने हैं। थ्री आखिरी फूट रहा है, थ्री को चूज किया तो लेफ्ट पे कुछ फोड़ने के लिए है नहीं, थ्री वन फाइव सिक्स में से थ्री को आखिरी चूज किया तो लेफ्ट पे कुछ फोड़ने को है नहीं, राइट पे one six, one five six, sorry one five six, तो दिस प्लस दिस, थ्री आखिरी फूट रहा है तो two into three into four, मतलब थ्री से पहले जो टू था two into three into four, ठीक है। अगर वन आखिरी फूट रहा है तो लेफ्ट पे फोड़ने के लिए थ्री है, ये रहा, राइट पे फोड़ने के लिए फाइव सिक्स है, ये रहा, वन आखिरी फूट रहा है तो two into one into four, five आखिरी फूट रहा है तो लेफ्ट पे है थर्टी वन, ये रहा, राइट पे है सिक्स जो ऑलरेडी फूट चुका है, ये रहा, और फाइव आखिरी फूट रहा है तो two into five into four, six आखिरी फूट रहा है तो लेफ्ट पे है थ्री वन फाइव, ये रहा, राइट पे कुछ है ही नहीं, थ्री वन फाइव सिक्स में से सिक्स अगर आखिरी फूट रहा है तो सिक्स के राइट पे कोई और नहीं है फूटने के लिए, तो ब्लैंक, और plus two into six into four, ये वाली वैल्यू यहां पर आएंगी, ठीक है। It is very simple. तो जेनरिक कोड निकालने की कोशिश करते हैं एक बार कि थ्री वन फाइव सिक्स की वैल्यू क्या होगी, एक जेनरिक कोड निकालने की कोशिश करते हैं। ये मैंने गलती मिटा दिया यहाँ पर, ठीक है, बस मैं इसकी कॉपी यहाँ लिख लेता हूँ। तो जेनरिक कोड निकालने की कोशिश करते हैं।
देखो बेटा, हमें बताना है इस आई से इस जे तक फोड़ने की बेस्ट कीमत, इस आई से इस जे तक फोड़ने की बेस्ट कीमत। तो के को वेरी किया, के को आई से लेकर जे तक वेरी किया, के इक्वल टू यहां से स्टार्ट किया आई से फिर जे तक, कि ये आखिरी फूटा तो, ये आखिरी फूटा तो, ये आखिरी फूटा तो, ये आखिरी फूटा तो, ठीक है। तो अब देखो के के लेफ्ट में, के के लेफ्ट में क्या होगा, आई से लेकर के माइनस वन, तो इस केस में आई से लेकर के माइनस वन कुछ था ही नहीं, और राइट वाला एरिया जो पहले से फूट गया है वो होगा ये के थ्री था तो वन फाइव सिक्स, मतलब के प्लस वन से जे, के प्लस वन से जे इज राइट वाला हिस्सा जो पहले फूट चुका है। इस केस में के और आई बराबर है तो लेफ्ट वाला हिस्सा था ही नहीं फोड़ने के लिए, प्लस ये फूट चुका है, लेफ्ट पे कुछ था ही नहीं, तो two into three into four, तो आई इंटू आई मतलब इससे पहले वाला इंटू जो के आपने फोड़ा है इंटू इसके बाद वाला आई माइनस वन, ये है आई माइनस वन इंटू जो आपने के वाला फोड़ा इंटू जे प्लस वन। नहीं समझ में आया होगा, दोबारा से बात करते हैं। <coughs> Three one five six four area के अंदर अगर मैं वन को लास्ट फोड़ूं, वन को लास्ट फोड़ूं तो इसका लेफ्ट वाला एरिया जो ऑलरेडी फूटा हुआ है वो मिलेगा मुझे आई से के माइनस वन तक। के तो ये है ना, ये भी फूटा हुआ है और ये भी फूटा हुआ है, तो मैं ऐसा बोलता हूं के प्लस वन से जे फूटा हुआ है, के प्लस वन से जे फूटा हुआ है, के प्लस वन से जे ऑलरेडी फूटा हुआ है, और आई से लेकर के माइनस वन भी फूटा हुआ है, आई से लेकर के माइनस वन भी फूटा हुआ है, ठीक है। के प्लस वन से जे इज राइट वाला पार्ट, आई से जे लेकर जे तक का पार्ट फोड़ना है। अभी तुम के को फोड़ने की, आखिरी फोड़ने की बात कर रहे हो, तो के प्लस वन से जे दैट इज राइट वाला पार्ट फूटा हुआ है, आई से के माइनस वन लेफ्ट वाला पार्ट फूटा हुआ है, अब ये आखिरी फूट रहा है, ये आखिरी फूट रहा है, तो आई से लेकर जे बाकी सब तो फूटा ही हुआ है, तो आई माइनस वन वाला into K into J plus one, I minus one into K into J plus one. तो जो जेनरिक निकल कर आया वो पता है क्या निकल कर आया, DP of I comma K minus one, sorry K minus one, ये पता है क्या है, लेफ्ट पार्ट। अब के आखिरी फूट रहा है तो मतलब आई से लेकर के माइनस वन ऑलरेडी फूटा हुआ है, आई से लेकर जे आपको फोड़ना है। इस एरिया के अंदर आई से लेकर जे को ऑलरेडी ऑलरेडी जो ए आई से लेकर जे आपको टोटल फोड़ना है, के आखिरी फूट रहा है तो आई से लेकर के माइनस वन लेफ्ट हिस्सा है जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, के प्लस वन से जे राइट वाला हिस्सा है जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो उनकी कीमतें आपको यहां मिल जाएंगी, के प्लस वन से जे और आई से के माइनस वन। और ये अब आखिरी फूट रहा है तो आई माइनस वन जो एरे के अंदर है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा इंटू जे प्लस वन, मतलब पूरे एरिया के फोड़ने के बाद जो राइट में है, पूरे एरिया के फूटने से पहले जो लेफ्ट में है, ये इनके साथ मल्टीप्लाई होंगे। तो this into this into this plus array of I minus one into array of K into array of J plus one, ठीक है, ये है आपका फॉर्मूला। तो इसको एक बार दोबारा जहन में बिठा के देखते हैं, आगे बिठा के देखते हैं, अगले वाले ऑप्शन में बिठा के देखते हैं, ताकि आप तक ये बात पहुंच सके जो मैं पहुंचाना चाहता था। Two three one five six four, ये फॉर्मूले की तरफ आपको ध्यान से देखना है। ये आपका एरिया है आई जे, Zero one two three four five. आपको आई से लेकर जे तक को फोड़कर मैक्सिमम पैसे बताने हैं। अगर आपका के ये चूज होता है, ये आपका के चूज होता है, तो ये आपका एरिया ऑलरेडी फूटा हुआ माना जाएगा, ये आपका एरिया ऑलरेडी फूटा हुआ माना जाएगा। के थ्री है तो आई से के माइनस वन, के थ्री है तो देखो वन से टू, आई से के माइनस वन आपका ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये के है तो आई से के माइनस वन ऑलरेडी फूटा हुआ है। के प्लस वन से जे ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो लेफ्ट जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, राइट जो ऑलरेडी फूटा हुआ है, प्लस ये आई है तो ये आई माइनस वन होगा, ये जे है तो ये जे प्लस वन होगा। तो आई माइनस वन जो पूरे फूटे हुए एरिया, जो सारा एरिया फूटने वाला है उसके जो लेफ्ट पे है और जो सारा एरिया फूटने वाला है उसके जो राइट पे है। तो before array, array of I minus one into array of K into array of J plus one. ऐसे कुछ स्पेशल केसेस हैं, ये लेफ्ट पार्ट हमेशा नहीं होगा। जब आप, जब आपका के आईथ बैलून को ही फोड़ेगा तो आपके पास लेफ्ट पार्ट नहीं होगा, जब आपका के जेथ बैलून को फोड़ेगा तो आपके पास राइट पार्ट नहीं होगा। तो ये और ये दोनों हमेशा नहीं होंगे, ठीक है। बाकी आपका काफी सिंपल है, ठीक है। अच्छा, एक स्पेशल केसेस में और आ सकता है, एक स्पेशल केसेस में ये होता है, मैंने array of I minus one into array of K into array of J plus one किया है ना, ये हमेशा नहीं होगा। जैसे टू थ्री वन फाइव की बात करें, टू थ्री वन फाइव की बात करें तो आपके पास array of I minus one होगा ही नहीं, वो कॉर्नर वाला बैलून की बात जो हो रही है, तो वो आपको सोचना, एक्स्ट्रा हैंडल करना पड़ेगा। तो एक बार मैं रखता हूँ, इसी को रखता हूँ, थ्री वन फाइव सिक्स के हिसाब से ही कोड लिखेंगे हम, तो मैं दोबारा एक बार दिखाने की कोशिश करूँ, थ्री वन फाइव सिक्स के हिसाब से ही करूँगा, एक बार टू थ्री वन फाइव वाला केस डिस्कस कर दूंगा, एक बार वन फाइव सिक्स वाला फोर वाला केस डिस्कस कर दूंगा, तो आपके, आपकी, आपको कुछ स्पेशल केसेस नजर आ जाएं, ठीक है। तो मैं थोड़ा इसको मिनिमाइज करता हूँ, इसको रखते हैं साइड में। तो पहले एक बार थ्री वन फाइव सिक्स को करते हैं जेनरिक फॉर्मूले के लिए, two three one five six four generic फॉर्मूले के लिए इसको कर रहे हैं, zero one two three four five. Three one five six को फोड़ कर मैक्सिमम पैसे कितने आएंगे, तो लास्ट ये फूट सकता है, लास्ट थ्री वन फूट सकता है, लास्ट वन टू फूट सकता है, लास्ट फाइव थ्री फूट सकता है, लास्ट सिक्स फोर फूट सकता है। इस केस में लेफ्ट पे कुछ नहीं है, राइट पे वन फाइव सिक्स है, वन फाइव सिक्स है, प्लस अब ये फूट चुका है, लेफ्ट पे कुछ है ही नहीं, तो two into three into four, ठीक है, तो two into three into four. अच्छा, अगर लास्ट वन फोड़ रहे हो तो ये और ये पहले फूट चुके हैं, तो थ्री की वैल्यू फिफ्टी सिक्स की value plus two into one into four, तो लिख देता हूं मैं थ्री की वैल्यू प्लस फिफ्टी सिक्स की वैल्यू, क्योंकि वो पहले फूट चुके हैं, plus two into one into four. अगर फाइव को लास्ट चूज कर रहे हो तो ये दोनों फूट चुके हैं, तो थर्टी वन की वैल्यू, सिक्स की वैल्यू और two into five into four, thirty one की वैल्यू प्लस सिक्स की value plus two into five into four. Six आखिरी फोड़ रहे हो तो थ्री वन फाइव फूट चुका है, इधर कुछ फोड़ने के लिए है ही नहीं, तो three one five plus zero plus two into six into four.
थ्री वन फाइव जो सिक्स के इधर था, राइट पे कुछ है ही नहीं, plus zero plus two into six into four. ठीक है, एक तो ये केस हुआ। तो इसमें जो स्पेशल में जो आपका ध्यान दिलवाना था वो दिलवाना था जब के आई के बराबर होता है, जब के आई के बराबर होता है तब आपके पास लेफ्ट पार्ट नहीं होता, और जब के जे के बराबर होता है तो सब कुछ लेफ्ट वाला फूट चुका होता है, राइट में कुछ फोड़ने के लिए होता है जीरो। ठीक है, अच्छा एक और स्पेशल केस जो मुझे आपको दिखाना है, इसको साथ अपने पास रखो। इसके बाद जो जेनरिक फॉर्मूला था वो तो मैं यहाँ लिख देता हूँ। जब आपका के फूट रहा है तो लेफ्ट क्या होता है, लेफ्ट क्या होता है, जैसे आई फूट रहा है तो आई से ये अगर फाइव फूट रहा है तो ये वाला पार्ट, अगर ये के है ये वाला पार्ट लेफ्ट होता है आपका आई से के माइनस वन, आई से के माइनस वन ऑलरेडी फूट चुका है। ठीक है, ये आखिरी फूट रहा है, के प्लस वन से जे आपका फूट चुका है, के प्लस वन से किसे जे, सॉरी इतना गंदा क्यों लिखता हूँ यार मैं, हट जा बे, से जे, तो आपका ये भी फूट चुका है, ये भी फूट चुका है, तो two into five into four, तो वो कैसे आया, array of I minus one, I से भी पहले, इंटू एरे ऑफ के जो अब फूट रहा है, into array of J plus one. ठीक है, तो ये तो आपका हो गया। अच्छा, अब एक स्पेशल केस जो मुझे दिखाना है आपको टू थ्री वन फाइव में दिखेगा और एक वन फाइव सिक्स फोर में दिखेगा। तो मैं इसको रखना चाहता हूँ, इसको रखना चाहता हूँ, बस इसको छोटा कर लेता हूँ। भाई साहब आपसे बहुत प्रेम है हमें, लेकिन आपको मिनिमाइज होना होगा। रहिए खुशी खुशी रहिए यहाँ पर, बस आप मिनिमाइज हो जाइए। ठीक है, अब हम एक बार two three one five six four के अंदर टू थ्री वन फाइव को कैलकुलेट करेंगे। Zero one two three four five, ये वाला एरिया फोड़ना है भाई, ये वाला एरिया फोड़ना है। ठीक है, तो इसके अंदर ध्यान देने की बात यह है कि array of I minus one है नहीं, बाकी तो कुछ नहीं है। आप टू को आखिरी फोड़ोगे, या आप थ्री को आखिरी फोड़ोगे, या आप वन को आखिरी फोड़ोगे, या आप फाइव को आखिरी फोड़ोगे। टू को आखिरी फोड़ा तो लेफ्ट पे कुछ नहीं है, राइट पे जीरो प्लस राइट पे थ्री वन फाइव है, प्लस ये देखो टू को आखिरी फोड़ रहे हो, थ्री वन फाइव ऑलरेडी फूटा हुआ, लेफ्ट पे कुछ फोड़ने के लिए है नहीं। इसके अंदर जो बस खास बात है ना, जब टू को आखिरी फोड़ रहे हो तो लेफ्ट पे कुछ नहीं मल्टीप्लाई करने के लिए, तो टू इंटू सिक्स बस इतना ही होगा। आई माइनस वन क्योंकि आपका जीरो माइन नेगेटिव हो जाएगा, आई माइनस वन आपका नेगेटिव हो जाएगा, तो ये वाली चीज़ नहीं आएगी। तो array of K into array of J plus one आएगा बस, प्लस टू इंटू सिक्स। ठीक है, इसको मैं दोबारा लिख लूँ एक बार, three one five one two three. अगर थ्री को लास्ट फोड़ रहे हो तो मतलब ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, ये ऑलरेडी फूटा हुआ है, तो टू की वैल्यू वन फाइव की वैल्यू, और इधर कुछ है नहीं, आई माइनस वन नहीं है, तो बस थ्री इंटू सिक्स, तो के इंटू जे प्लस वन। ठीक है, तो ये स्पेशल केस मैं आपको बताने के लिए यहाँ पर लाया था। Two plus one five already फूटा हुआ है, प्लस लेफ्ट टू ऑलरेडी फूटा हुआ है, वन फाइव फूटा हुआ है, लेफ्ट पे कुछ है नहीं, तो थ्री इंटू सिक्स। अब वन को आखिरी फोड़ रहे हो तो टू थ्री फूटा हुआ है, फाइव फूटा हुआ है, टू थ्री कीमत प्लस फाइव कीमत plus one into one into six.
तो टू थ्री की कीमत प्लस फाइव की कीमत, और लेफ्ट पे कुछ है नहीं, ये फूट गया, ये फूट गया, तो वन इंटू सिक्स। फाइव को आखिरी फोड़ रहे हो तो, तो आपका टू थ्री वन फूटा हुआ है, लेफ्ट पे कुछ है नहीं, तो टू थ्री वन की कीमत, लेफ्ट पे तो टू थ्री वन है, राइट पे कुछ है नहीं, प्लस फाइव इंटू सिक्स, इधर से कुछ मल्टीप्लाई होने के लिए नहीं आएगा। ठीक है, बस मैं ये बता रहा था अगर आपका जीरो से कुछ फूट रहा है ना तो आपके पास आई माइनस वन नहीं होता। तो two three one plus five के राइट पे तो कुछ है नहीं, जीरो प्लस ये फूट चुका है और अब ये, ये फूट चुका है, टू थ्री वन, राइट पे कुछ फोड़ने के लिए है नहीं, तो फाइव इंटू सिक्स क्योंकि लेफ्ट पे कुछ था नहीं। ठीक है, तो ये वाला केस मुझे बताना था कि जब आप शुरुआत से स्टार्ट कर लेते हैं ना तो बाकी फॉर्मूला सेम रहता है, बस आई माइनस वन नहीं होता आपके पास, तो उसकी जगह वन आ जाता है। ठीक है, अच्छा अगर इसी तरह से अगर आप वन फाइव सिक्स फोर फोड़ रहे होते तो आपके पास राइट साइड नहीं होगी। तो एक बार वन फाइव सिक्स फोर वाले को भी देख लो, इसको भी मैं छोटा सा करके अपने पास रख लूँ, ये एक स्पेशल केस अपने पास पड़ा रहेगा। अरे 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 ठीक है जी, अब two three one five six four के अंदर zero one two three four five के अंदर मैं कह रहा हूँ वन फाइव सिक्स फोर आखिरी फोड़ना है, वन फाइव सिक्स फोर आखिरी नहीं फोड़ना, मतलब इसको फोड़कर मैक्सिमम कितने पैसे कमा सकते हो। तो इसमें से वन को आखिरी चूज कर सकते हैं, फाइव को आखिरी चूज कर सकते हैं, सिक्स को आखिरी चूज कर सकते हैं, फोर को आखिरी चूज कर सकते हैं। ठीक है, फाइव को अगर आखिरी चूज कर, कर रहे हो तो वन फूट चुका है, सिक्स फोर फूट चुका है, तो वन की कीमत, सिक्स फोर की कीमत, राइट पे कुछ नहीं है, three into five into nothing on the right side. तो मैंने इस केस में आपके पास जे प्लस वन नहीं है, आपका आई ये था, जे ये था, जे प्लस वन नहीं है, आई माइनस वन तो है, I minus one into K into J plus one नहीं है, तो ये वाला फैक्टर नहीं होगा, इसकी जगह बना जाएगा। ठीक है, तो ये मैंने इसके लिए चूज किया है। तो जैसे फाइव और सिक्स की कीमत पहले लिखूंगा, फाइव को फोड़ रहे हो, ये फूट चुका, ये फूट चुका, तो one plus sixty four plus three into five, one plus sixty four plus three into five. वैसे तो होता ना वन फूट चुका, सिक्सटी फोर फूट चुका, three into five into something, इधर कुछ है ही नहीं बस। अब सिक्स आखिरी फोड़ रहे हो तो ये फूट चुका, ये फूट चुका, तो one five plus four plus three into six into right पे कुछ नहीं है। सिक्स को आखिरी फोड़ रहे हो तो वन फाइव आपका पहले फूट चुका, सिक्स को आखिरी फोड़ रहे हो, वन फाइव फूट चुका, फोर फूट चुका, तो three into six into nothing. Four को आखिरी फोड़ रहे हो तो वन फाइव सिक्स और राइट पे तो कोई है ही नहीं, तो one five six plus zero plus three into four, one five six plus zero plus three into four. और वन को आखिरी फोड़ रहे हो तो ये फूट चुका है, लेफ्ट पे कुछ है ही नहीं फोड़ने के लिए, तो zero plus five six four plus three into one, zero plus five six four plus three into one. तो ये जो जेनरिक फॉर्मूला है ना, यही मेजर है आपके पास। तो इसको भी मैं छोटा सा कर देता हूँ, आपको फिर समझाने की कोशिश करता हूँ। मेरी बात अगर आप ध्यान से सुने और आप तक पहुँच पाए तो तालियां बजती रहनी चाहिए।
ठीक है, तो ये जो बेसिक फॉर्मूला है मैं आपके सामने लिख देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। आपके पास है ये एरे पूरा two three one five six four, आपको इसका कोई आई से जे एरिया फोड़ना है। ये आई है, ये जे है, ये एरिया फोड़ना है। आप आखिरी बैलून फोड़ने के लिए के जो चूज कर सकते हो, यहाँ से लेकर यहाँ तक कोई भी चूज कर सकते हो। तो आपका जैसे आपने ये वाला के चूज कर लिया तो आपका लेफ्ट वाला एरिया जो ऑलरेडी फूट चुका है इस वाले एरिया में से आई से लेकर के माइनस वन होगा। अगर ये वाला के चूज किया तो आई से लेकर के माइनस वन ऑलरेडी फूट चुका है और के प्लस वन से लेकर जे ऑलरेडी फूट चुका है, उनकी कीमतें आपको यहाँ मिल जाएंगी। ठीक है, वन को आखिरी चूज कर रहे हो, के आपका इधर से इधर वेरी करेगा, इसको फोड़ सकते हो, इसको फोड़ सकते हो, इसको फोड़ सकते हो, इसको फोड़ सकते हो। अगर ये आखिरी फोड़ रहे हो तो ये फूट चुका और ये फूट चुका, तो आई से के माइनस वन फूट चुका और के प्लस वन से जे फूट चुका। ठीक है, ये फूट चुका, ये फूट चुका, तो आपकी वैल्यू क्या होगी, इसको फोड़ने की वैल्यू क्या होगी, I minus one into this into this. तो आपका जेनरिक फॉर्मूला आया plus array of I minus one into array of k into array of j minus j plus one. ये आई और जे थे ना, तो ये I minus one into k into j plus one. ठीक है, अब इसमें क्या बात हो सकती है, कभी कभी आपका लेफ्ट जीरो होगा, जब जब आपका के और आई बराबर होगा, इसको फोड़ रहे हो तो लेफ्ट में कुछ है ही नहीं, और जब आपको के जे के बराबर होगा, सिक्स को फोड़ रहे हो तो लेफ्ट पे तो थ्री वन फाइव है, राइट पे कुछ है ही नहीं, तब ये जीरो होगा। और कभी कभी आपके आई माइनस वन और जे प्लस वन नहीं होंगे, जैसे अगर आप टू थ्री वन फाइव को फोड़ रहे होते, टू थ्री वन फाइव को फोड़ रहे होते तो जब भी कुछ फूटेगा तो लेफ्ट साइड पे टू से पहले वाला कुछ नहीं है। अगर आप टू थ्री, हम यहाँ पर बात करें, कई बार ऐसा हो सकता है कि array of I minus one आपके पास नहीं होगा। जब कब नहीं होगा, two three one five six four के अंदर ये वाला केस, जब आप इस एरिया की बात कर रहे हो, अब टू फूटेगा तो लेफ्ट से कुछ मल्टीप्लाई करने के लिए नहीं है, टू आखिरी फूट रहा है, थ्री वन फाइव फूट चुका है तो अब टू आखिरी फूट रहा है तो इधर से कुछ है ही नहीं, this into this into this हुआ करता, this into this into six हुआ करता था, तो इधर कुछ है ही नहीं फोड़ने के लिए। और वन फाइव सिक्स फोर के अंदर अगर मैं फाइव को आखिरी फोड़ने की बात करूं, वन फूट चुका है, सिक्स फोर फूट चुका है, तो three into five into nothing, इस केस में जे प्लस वन नहीं है। तो हो सकता है आपका आई माइनस वन और जे प्लस वन ना हो, आई माइनस वन अगर नेगेटिव है या जे प्लस वन एरे की लेंथ से बाहर है तो वो होंगे नहीं, उनके नाम का वन आ जाएगा। लाइए अब इसे कोड करें। ठीक है, बेसिक एल्गोरिथम हम समझ ही चुके हैं, तो ज़्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर। तो अब अपने को डीपी बनानी है, dp equal to new int array dot length plus one या array dot length, array dot length. ठीक है, गैप स्ट्रेटजी में यूज करूंगा, for int gap equal to zero, gap less than dp dot length, gap plus plus. Gap strategy बिल्कुल नहीं समझाऊंगा, गैप टू स्ट्रेटजी है ये। For int i equal to zero, j equal to gap, j less than dp dot length, i plus plus j plus plus. ठीक है, मैं गैप पे चलते जा रहा हूं और यहां पर अब क्या करना है, जो मेरा k है, जो मेरा k है वो कहां से कहां वेरी करता है, i से लेकर जे तक जाता है। Int k equal to i से आई से लेकर जे तक का एरिया फोड़ना है, तो k आई से स्टार्ट होगा और जे तक जाएगा।
के प्लस प्लस, ठीक है। जो लेफ्ट वाला एरिया आपके ऑलरेडी फूट चुका है, जो लेफ्ट वाला एरिया ऑलरेडी फूट चुका है वो होता है आई के माइनस वन में, ठीक है। राइट वाला एरिया जो आपका ऑलरेडी फूट चुका है वो होता है के प्लस वन से जे। लेकिन इसमें मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर थ्री वन फाइव सिक्स के अंदर, थ्री वन फाइव सिक्स के अंदर ये आई है, यही तो मैंने आपको बताया था, ये आई है और ये जे है, और अभी इसी को फोड़ रहे हो तो लेफ्ट वाला कुछ है ही नहीं एरिया, राइट वाला तो वन फाइव सिक्स है। के अगर आई के बराबर है तो लेफ्ट वाला एरिया नहीं होता आपके पास, और जब के जे के बराबर होता है कि ये फूट रहा आखिरी, तो राइट पे कुछ फोड़ने के लिए है ही नहीं, ठीक है। तो वो सिंपल सी बात है, अगर के आई के इक्वल हुआ तो लेफ्ट पार्ट होगा जीरो, अदरवाइज ये। और अगर के जे के बराबर हुआ, अरे अरे के अगर जे के बराबर हुआ तो राइट पार्ट होगा जीरो, के प्लस वन से जे ना, अब के तो जे के बराबर, तो के प्लस वन से जे कैसे होगा? अब ये देखो ना, ये होता था आई से के माइनस वन, अब के अगर आई के बराबर है तो आई से के माइनस वन डिफाइन ही नहीं होगा, आई से आई माइनस वन, ये क्या बात हुई, ठीक है। अगर के जे के बराबर है तो के प्लस वन से जे कुछ बनेगा ही नहीं, के तो जे के बराबर है तो जे प्लस वन से जे तो कुछ होता ही नहीं, ठीक है। सोच के देखो भाई, हमें आई से जे फोड़ना है और जे के के बराबर है, तो मतलब के जो जे के बराबर है, के के बाद से लेकर जे ही तो राइट एरिया होता था। जैसे three one five six four के अंदर अगर ये वाली बात बहुत आसान से तब समझ में आती है जब बीच का कुछ फोड़ते हैं, बीच वाले से देखो, बीच वाले से समझ समझ में आएगा। थ्री से लेकर सिक्स फोड़ना है, अगर के ये है तो आई से के माइनस वन लेफ्ट होता है और के प्लस वन से जे राइट होता है, पर अगर के ये होता तो लेफ्ट हिस्सा होगा ही नहीं, और अगर के सिक्स होगा तो लेफ्ट पे तो थ्री वन फाइव है, राइट पे कुछ नहीं होगा। तो मैंने वही लिखा है, अगर के तुम्हारा आई है तो लेफ्ट पे कुछ नहीं होगा, के जे है तो राइट पे कुछ नहीं होगा, ठीक है। और फिर जो तुम केथ फोड़ते हो, केथ फोड़ने की वैल्यू, केथ फोड़ने की वैल्यू क्या होती है, array of I minus one, I से जे तो फूट गया, आई माइनस वन, और आई से जे फूट गया तो जे प्लस वन, उस तरफ जे प्लस वन होता है। Array of I minus one into array of K into array of J, ये वाली चीज, ठीक है। लेकिन array of I minus one हमेशा नहीं होता, अगर आई जीरो है तो array of I minus one हो ही नहीं सकता, और एरे ऑफ जे नहीं भाई, array of J plus one. देखो ना, मैं दोबारा से अपनी बात बोलता हूँ, हम हर हर बार क्या डिस्कशन कर रहे हैं, बेसिकली हम ये डिस्कशन कर रहे हैं ये कहाँ से आता है, जो जो वैल्यू अभी ली है two three one five six four, ये वाला एरिया फोड़ना है यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इसको फोड़ने की बेस्ट प्राइस बताने हैं। अभी ये चूज हुआ है, ये है लेफ्ट जो ऑलरेडी फूट चुका है आई से के माइनस वन, ये है राइट जो ऑलरेडी फूट चुका है के प्लस वन से जे, ये क्या है आई माइनस, अब ये आखिरी फूट रहा है, ये दोनों फूट चुके हैं, तो I minus one into K into J plus one. पर ऐसा हो सकता है आई माइनस वन हो ही ना, आई माइनस वन कब नहीं होता, two two zero three one five के केस में, अब आई माइनस वन होता ही नहीं है, ही नहीं आई माइनस वन कोई, ठीक है। अगर आई आपका जीरो पर है तो आई माइनस वन नहीं होगा, और अगर आपका जे एक्सट्रीम पर है तो आपका जे प्लस वन नहीं होगा, ठीक है। तो इस केस में हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो ये देखिएगा, वैल्यू में ना सिर्फ एरे ऑफ के डाल लो दो मिनट के लिए, एरे ऑफ के डाल लो। तो if I is greater than zero, अगर आई जीरो नहीं है तो वैल्यू के अंदर मल्टीप्लाई कर लो array of I minus one. और अगर आपका J is less than array dot is not equal to, मतलब वो आखिरी नहीं है, not equal to array dot length minus one, वो आखिरी नहीं है, तो उसकी वो वाली साइड मल्टीप्लाई कर लो, val equal to val into array of J plus one. ठीक है, या मैं इसको एक साथ लिखने की कोशिश करता हूँ, देखना ज़रा, थोड़े से ऑपरेशंस यूज होंगे। मैंने जी जो लिखा था मैं वापस लिखता हूँ, array of I minus one into array of K into array of J plus one. इसी को कंपैक्ट तरीके से लिखने की कोशिश करता हूँ। इसको देखना मम्मी, जो array of I minus one की जगह लिखूंगा, इसको देखिएगा। इफ आई इज जीरो तो आई माइनस वन हो ही नहीं सकता, तो आई माइनस वन की जगह वन आ जाए। आई जीरो नहीं है तो आई माइनस वन आ जाए। ठीक है, अब इसकी जगह जे प्लस वन आपके पास कब संभव नहीं होता, अगर जे आखिरी है, array dot length minus one, J आखिरी है तो भैया राइट साइड पे कुछ नहीं है, जे आखिरी है मतलब आई से जे आपका ऐसे है, ये वाला सीन, ये आई है, ये जे रहा, जे आखिरी है तो इधर तो कुछ होगा ही नहीं मल्टीप्लाई करने के लिए, तो जे प्लस वन है ही नहीं। तो अगर आपका J array dot length minus one के बराबर है तो राइट इसके आई जे के राइट में जो पड़ा है वो वन मान लो। ठीक है, into array of K into this. I hope कि ये लंबा सा आपको समझ में आया होगा। ठीक है, हमको इसका मिन निकाल, इसका मैक्स निकालना है, तो अज्यूम करूं अगर नेगेटिव वैल्यूज तो हो सकती हैं, इंटीजर डॉट मिन वैल्यू, तो इफ लेफ्ट या टोटल वैल्यू निकाल लो बस, in total equal to left plus right plus val. I hope कि तुम्हें टर्शरी ये टर्नरी ऑपरेटर समझ में आ गए हैं, मैंने क्यों लगाए हैं। If total is greater than max तो मैक्स गेट्स अपडेटेड। ठीक है, और बाहर निकलकर dp ऑफ आई जे में हम डंप कर देंगे ये मैक्स, लास्ट में रिटर्न कर देंगे टॉप राइट कॉर्नर जीरो थ्रो का। ठीक है, let's give it a run, spin the wheel कर दें, सबमिट कर दें।
Correct answer. तो देखो यार, यहाँ पर मैं आपसे रिक्वेस्ट क्या करूँगा, रिक्वेस्ट मैं ये करूँगा बेटा इस सवाल पर सीधे ना आए, और इस सवाल पर सीधे आएंगे और समझ में नहीं आता तो डिस्करेज होने की जरूरत नहीं है। आपको पूरा ऑर्डर समझ में आना चाहिए था। आपको देखो इस सवाल से पहले क्या क्या पता होना चाहिए। ये सवाल चेन में बहुत नीचे है, यहाँ Burst Balloon है, इससे पहले बहुत सारे सवाल हैं, Boolean parenthesization, matrix chain multiplication, minimum palindromic cut, ये सारे रोड रॉड कटिंग, ये सब आते होते तो आप इसको कर पाते हैं, ठीक है। तो वो सवाल आप पहले करेंगे तो यहाँ आपका अच्छा कहानी बनेगी। असल में मेरा जो कोर्स है वो ऑर्डर में करने वाला है, तो एक एक सवाल करके बात नहीं बनेगी, ऑर्डर में सवाल कीजिएगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.